और आज बॉर्डर पर किसानों का शक्ती प्रदर्शन दिलियन सिया के चारों बॉर्डर पर किसान जुट रहे हैं शाजापूर, टीक्रीर, सिंगो, गाजिपूर पर बड़ी सभाएं किसानों के उनिया आज किसान अंदोलन का एक साल पूरा हो रहा है यूपी, पंजाब, हरियाना, उतराकर्ण, राजस्तान से ये किसान जुटेंगे और यहाँ पर एक साल पूरा होने का जश्ट भी बनाया जाएगा आगी की रणिती पर चर्चा भी की जाएगा एक साल हो गया और बड़ी हिंबत है यहाँ के किसानों की कि एक साल से यांदोरन कर रहे हैं लेकिन सरकार इस सुद नहीं ले रही है उसमें भी हिरा फेरी दिखाती है अभी तीन कान एक आनून वाप से लिए एमेस्पी पे गारंटी का सवाल एक बड़ा है अभी किसान आंदोलन को अच पूरा एक साल हो गया है 26 नुमबर 2020 को तीनों कृशी कानूनों को रद करने की मांग को ले करके किसान आंदोलन शुरू किया था और उसके बाद दिल्ली के तमाम अलग अलग बॉड़ास पर किसान पहुंचे थे और यहां पर उन्होंने अपना आंदोलन शुरू किया था इस वक्त हम सिंगू बॉडर पर मौजूद है सिंगू बॉडर इस करशी आंदोलन का एक मुख्य केंद रहे क्योंकि यहीं से सारी रणनीती तैह होती रही कि आकिर किसान अपने इस आंदोलन को किस तरीके से आगे लेकर के जाएंगे क्या स्टेटिडी होगी वो सब यहीं सिंगू बॉडर से तैह होता था आज एक साल पूरा होने के बाद किसान इस सिंगू बॉडर पर जश्ट मनाएंगे उन्होंने लाखों की संक्या में तमाम जो दूसरे राज़े हैं पंजाब हरियाना खास्तों से और उत्तर प्रदेश के अलग अलग इलागों के अलावा जो दूसरे राज़े हैं वहां से लाखों की संक्या में किसानों को यहां दिल्ली बुलाया है और ट्रैक्टर्स में सवार होकर कि किसान दिल्ली की तरफ चल पड़े हैं कूच दिली का इन्होंने नाम दिया दिली कूच करने के लिए कहा है और यहां पर कल से ही किसानों का आने का सिलसला शुरू हो गया दूसरी तरफ दृली पुलिस ने पुख्ता इन्तिजाम किये हैं बाकाइदा जो तमाम देली में जितने भी ये बौडर्डर्स हैं वहाँ पर पुलिस की तैनाती को बढ़ा दिया गया है पैरा मिलिटरी फोर्सेस की तैनाती बढ़ाई गया है और साथ ही जो बैरिकेट्स बॉर्डर्स पर पहले कम किये गये थे उन बैरिकेट्स को भी बढ़ा दिया गया है यानि कि जो लेर की सिक्यरूटी उसको काफी ज्यादा किया गया आप देखें किस तरीके से सिंगू बॉडर पर पूरी जो फोर्स है वो डेपलॉई की गई है इस जगह से आगे कोई भी नहीं जा सकता बैरिकेटिंग काफी ज्यादा बढ़ा दी गई है और यहां पर पैरा म अनुनी कारवाई की जाएगे अनुनी कारवाई की जाएगे